तो आसे को नवस्ते प्राम मैं आपका अपना ठागुर प्रकर सिंगों रात के दस बच चुके हैं और कहानी का जो सिल्सिला है बदस्तूर जारी है पिछले एक दो सालों से हम लोगों ने देखा कि सोसल मेडिया पे लोग वीडियोज रालते हैं उससे उनको अच्छी खासी मगबूलियत मिलती है पैसे भी बढ़िया मिलते हैं अब इस रेस में कुछ पुलिस वाले भी आ गया है जैसे एक आई एस ओफिसर हैं दीपक वो भी वीडियोज बनाते हैं फिर एस पी पल्लो उनका भी वीडियो खुब सोसल मीडिया पे वाइरल हुआ उससे पहले उनका नाम तो नहीं आदा रहा लेकिन उनकी एक वीडियो साइध हम लोगों में से कोई बहुत बिर्णा ही ऐसा होगा जिन्होंने ना देखा हो कुरूना के टाइम पे उनकी वीडियो बहुत वाइरल होती थी आओ यार बाते कर लो चार तो इस तरह से प ख़िखाड़ता थलक सकास THEY कंए दिखाने के चकर में कितने बड़े सिंखम प्रवक बन्की क擊न ने द़ूंक किसम Merkel किसं थै में दरव्लाइब के लेडियन jóथिess sn cant टेनात थी मदह 나서 अब दो दिन पहले की बात है वो अपने गाड़ी से वापस आ रही थी अब जाहिर सी बात है जॉइंट मजिस्टेट है तो उनकी गाड़ी पे लाल नेली बत्ती होगी मकाइदा एक हूटर लगा होगा अब जैसे वापस आते हैं फौरन एक तिराहे के पास उनको दो पुलिस वाले रोकते हैं एक एससाई बिसुन सर्मा और यसाई मनोज कुमार यह दोनों रोकते हैं रोकने के बात कहते हैं कि भाई गाड़ी पे हूटर कैसे लगा है अंदर से ट्राइवर बोलता है कि आईस आफिसर बैटी है तो हूटर लगा है लेकिन अब चुकि कैमरा ओन था औ करने में ये लोग इतनी मश्गूल थे किनों ने देखा ही नहीं कि सामने काइस ओफिसर है मैडम अंदर से कार्ट दिखाती रही अपना पर्चे देती रही कि मैं जॉइंट मजिस्टेट हूं इन्होंने एक ना सुनी पहले गाड़ी का बोनेट खुलवाया उंदर से हूट पर निकल आया उसके बाद फिर जो फ्लैसलाइट लगी थी उसको निकल आया उसके बाद इस वीडियो को भी बड़े खुसी मन से सोसल मीडिया पर पोश्ट किया अब जब ये वीडियो एडियो वा तो आइरल होने के बाद तो काइदे से फॉरण डीयम साहब तक ये बात अब डीम साहब ने देखा कि काईयस ओफिसर की इस तरह से बेजिती हुई हरकम मचा पुलिस मैके में में इधर मदमिता जी भी जाती है और डीम से कंप्लेंड करती है और कहती है कि आपके हाँ मेरे साथ ऐसी बत्तिमी जी हुई है फॉर इस वी साहब को बुलाया गया और कहा गया कि भाईया देखिए आपका पामला है अब एस वी साहब इन दोनों को लाइन हाजिर करते है और लाइन हाजिर करने के वाजब इससे पूछा गया तब पदा चला है कि यह जो एक मिशन चलना है नो बी आईपी वाला यानि सब्लीक सर्वेंट जो काम करता है जिसकी पूई जिन्दगी ही से लिए गुजर गई कि उसकी गाड़ी पे एक बत्ती लग जाए बारा बारा घंटे चौदा चौदा घंटे सोला सुला घंटे पढ़ाई करने के बाद जब सिलेक्ट होता है कोई सड़क शापनेता नहीं है कि 5 साल तक बत्ती रहेगी उसके बाद बत्ती उतर जानी है उसी बत्ती के लिए उसने तयारी किया और वो बत्ती लगा कि गुजरे और कुछ छोटे मोटे पुलिस वाले अपनी रील के चकर में अगर ऐसी कारवाई करें तो अपने आप में सोचने वाली बात है कि क्या बी विप कल्चर खतम करने की चकर में हम विया एपी या फिर सरकारी ओफिसरों से इस तरह की बत्तिमीजी करते हैं ख्यर, यह सवाल मैं आप पे छोड़ता हूं, अब आते हैं आज की कहाणी के बात करते हैं, आज की क्यों कह रहा हूं इस वीडियो के माध्यम से आपको बताता हूं दर्शन इस कहानी की सुरुवात होती है अभी बीते मंगलवार को महरास्ट में जीला लगता है वसई और इसी वसई में एक जगा है चिंच पाड़ा वक्त सुबा के लगवग साड़े आठ बजे के रहा होगा इसी चिंच पाड़ा इलाके में एक लड़की जिसके उम्र बामुस्किल 20 साल नहीं होगी वो जा रही थी लड़की जा रही थी अचानक से लगबग उसी उम्रका एक लड़का उसके पीछे आता है आने के बाद उस लड़की को रोपता है उसके बाद एक हथियार होता है पाना का जैसे नट बोल्ट कसने वाला एक उपकरण होता है उस पाने से उस लड़की के उप़र हमला कर देता है अब सुबा के साड़े आठ बजे तमाम लोग अपने घरों से बाहर निकले हैं लगबग 20 से 50 लोग उधर से गुजर रहे हैं लड़की के उप़र जब उस लड़के ने हमला किया पाने का वार सर पे किया स्टील का वो भारी सा अधियार चोट लगी लड़की फौरण गिर गई उसके बाद एक एक करके उसने मारना शुरू किया अब जब उसने मारना शुरू किया तो उसे टाइम पे वहां कम से गए 85 लोग मौजूद थे उन में से कुछ देर बाद एक शक्सा आ गयाता है आगे आने के बाद इस सिर्फरे नौजवान को रोखने की कोशिच करता है लेकिन फौरण ही यह उसके उपर भी हमला कर देता है अब वो इकलोता करी क्या दूर हटके खड़ा हो गया लगबग 30 सेकेंड में 15 से जादा वार इस लड़के ने किये और इन तमाम वार के चलते उस लड़की की वही मौत हो गए जब तक ये लड़का वार कर रहा था बकाइदा वहां पे कई लोग गुजर रहे थे कई लोग वीडियो बना रहे थे कई लोग आपस में डिसकस कर रहे थे कि आखिर मामला क्या है लेकिन साहिद किसी में इतनी हिम्मत नहीं हुई कि जाए और उस लड़के को वहां से अलग करे या फिर उस लड़की की जान बचाए लड़की तडब तडब के वहां मर जाती है और आपको याद होगा ऐसा ही एक मामला हमने दिल्ली में देखा था जहां साक्षी को उसका वैफेंट साहिल चाकूओं से गोद गोद के मारता है उसकी बाग पत्थर से उसका चेहरा खराब करता है कुचलता है लेकिन उस दवरान कोई भी माई का लाला आगी नहीं आता और सेम ऐसा ही कुछ यहां हुआ लड़का मारता रहा लड़की मरती रही अंते में उसने दम तोड़ दिया कोई भी आगी नहीं है खैर अब तमाम लोग वीडियो बना रहे थे तमाम लोग आपस में बात कर रहे थे इसी वीच किसी ने पुलिस को फोन कर दिया कि एक लड़का एक लड़की को इस तरह से मार रहा अब जब यह एक बात पुलिस सुनती है तब उसके कान में जूर रहती है क्योंकि सेम कंप्लेंड कुछ दिन पहले उसे मिली थी फोरण भाग के पुलिस वाले आते हैं आने के बाद इस लड़के को गिरबतार करते गिरबतार करने के बाद अब इससे पोस्तार शुरू ही कि भाई तो ने क्यों मारा तब यहीं से पूरी कहानी लगबक साथ साल पहले चली आती है और साथ साल पहले से यह कहानी इतनी अजीब थी इतनी घमाओदार थी कि सुनने के बाद आदमी हैरान हो जाए कि आखी रहसा कैसे हो सकता है दरसल इसी वसाई में या फिर इसी महराष्ट में एक जहां लगती है नाला सुपारा और इसी नाला सुपारा में एक इलाका है सिर्दी नगर इसी सिर्दी नगर में लगबक साथ-ाथ साल पहले यूपी से एक फैमिली आके रहती है और इस फैमिली में एक लड़की थी इसका नाम था आरतिया तो उम्र भा मुस्किल 13 से 14 साल इसी सिर्दी नगर में आके रहने लगी इसी दवरान वहाँ पे एक लड़का भी आके रहने लगा जिसका नाम तो रोहित यादो उम्र भी लगबग सें वही 13-14 साल अब आरती यादो की तो पूरी फैमली थी पिता थे माता जी थी एक बहन भी थी लेकिन जो रोहित यादो था उसके आगे पीछे कोई नहीं था वो टोटली अनाग था अब आमने सामने घर आरती और रोहित एक दूसरे की हम उम्र 14 साल की कच्छी सी उम्र दोनों के वीच बाच्चीत होती दोनों एक दूसरे के साथ खेलते कूदते वक्त के साथ साथ दोनों ने एक दूसरे को अपना दिल दे दिया अब दोनों ने एक दूसरे को दिल दे दिया एक दूसरे को प्यार करने लगे इतिफाक से अगल बगल के तमाम लोग जानने लगे कि आरतियादो और रोहितयादो ये गुसरे को प्यार कर रहे हैं अब 14-14 साल की उम्र उन्हें लगा कि चलो कच्छी उम्र का प्यार है किसी को क्या ही दिक्कत इधर रोहितयादो के पास रहने खाने को कोई शाधन नहीं था तो उसने अब इधर उदर नोकरी करनी सुरू की एक जगह उसकी नोकरी लग गई अब जब उसकी नोकरी लग गई तो नोकरी लगने के बाद अब उसे ठीक ठक सेलरी मिले लगी लगबग 15,000 रुपए अब 15,000 रुपए जब उसे सेलरी मिली तो उसने अपना देखा कि मेरे रहने खाने का खर्चा कितना है तो फिर चुकि आरती से प्यार भी था और आरती भी से प्यार करती थी और घरवाले भी लगबग लगबग ये बात जानते थे तो रोहित यादो ने सोचा कि मैं सैलरी और तनखा ये पैसे रख के क्या गरूँगा और अरंत में मुझे आरती से ही शादी करनी ही शादी करनी को अधिसी के घर रहना है उसी के फैमिली को अपनी फैमिली मानना है तो बाद में करने से अच्छा भी उसकी फैमिली को अपनी फैमिली माल लेते लिहाजा जो रोहित यादो है अपनी सैली का लगबख हिस्सा आर्थियादो की फैमिली को देने लगा आर्थियादो की फैमिली भी लगबख खुश रहने लगी तमाम चीजे बिलकुर ठीक चल र आगे बढ़ रहा, इधर रोहित यादो की सैली भी बढ़ने लगी 15 से 20 हो गई, रोहित अपनी सैली में से जो उसने अपने बयान में बताया कि तीन से चार हजार रुपे उपने पास रखता था बाकि यो तमाम पैसे आरती यादो की फैमिली को दे देता था, आरती यादो की फैमिली भी खुश की चलो एक होनार लड़का कम से कम इसकदर मेरे परिवार को पसंद कर रहा, इसकदर मेरे परिवार से जुड रहा कि इस महांगाई भरे दोर में इतने पैसे जो उसकी मेहनत के हैं उठा कि मुझे दे दे रहा, तो फैमिली भी अब रोहित यादो को पसं हो गई तो उसने सोचा कि इधर रोहित कमा ही रहा परिवार के हालत उद्री अच्छी है ने तो अगर मैं भी कहीं नौकरी करूंगी तो साथ चीजें ज्यादा बिटर होंगी इस बारे में आरतियादों ने रोहित यादों से डिस्कस किया उसने कहा कि क्या मैं नौकरी करूं रोहित यादों ने कहा कि इससे बढ़िया क्या है तुम भी कमाओगी परिवार की थोड़ी वो थिल्फ हो जाएगी चलो मैं तुम्हारे लिए कही नौकरी की बात करता हूँ इसके बाद रोहित यादों ने आरतियादों के लिए एक जहां नौकरी की बात की इतफाकन बात बन गई उसके बाद आरतियादों की वहां नौकरी लग गई रोहित भी वहीं काम करता था अब दोनों boyfriend girlfriend एक दूसरी के साथ अब जाते हैं और वहाँ पे नोकरी करते हैं अब तनका भी दोनों की double हो गई, पैसे भी ठीक ठाक आने लगे रोहित यादो भी खुशता कि अब हम दोनों की शादी हो जाएगी आरती भी खुशती कि हम दोनों की दूसरे शादी करेंगे, सुखी जीवन गुजारेंगे लिकनी सी दवरान इस कहानी में एक twist आता है दरसल आरती यादो जब देखती है कि उसके पास ठीक ठाक salary आ रही है ठीक ठाक उसके पास पैसे आ रहे है तो दुनिया के चकाचोद में थोड़ी सी भगने लगती है उसके दिमाग में एक idea आया कि क्यों न और लोगों से बातचीत की जाए देखा जाए कि दुनिया में क्या चल ला इसके बाद office में उसके कुछ दोस्त भी बने अब जब दोस्त बने तो फिर दोस्तों से भी बातचीत होने लगी लेकिन कहीं न कहीं रोहित को ये बात बरदाश नहीं होती थी रोहित देखता था कि उसकी girlfriend किसी और से बातचीत कर रही किसी और से contact में ये चीज़े उसे पसंद नहीं है उसने मना किया लेकिन इसी दोरान आरतियादों एक लड़के की तरब attract होने लगी उसने उस लड़की को प्रपोस किया वो लड़का भी आरतियादों को प्रपोस करने लगा इसके बाद अबारती काईदे से एक ही ओफिस में दो लोग की girlfriend हो गई रोहित जो बच्पन का प्यार था और साथ ही एक नए आउफिस का आदमे ये बात रोहित को पता चली रोहित को ये बात बिल्कुल पसंद नहीं आई रोहित ने बिरोत किया और कहा कि तुम उस लड़के को छोड़ दो रोहित ने जब कहा कि लड़के को छोड़ दो तो आर्ती ने वहाँ पे मना कर दिया और कहा कि नहीं मैं उस लड़के को पसंद करती हूँ अब ये बात जब रोहित नोटिस करता है कि आर्ती ने ऐसा बोला मानो उसके पैरो तले तो जमीन खिसक गए चुकि जिस लड़की के लिए उसने अपने तमाम सेलरी छोड़ दी छे साल से उस लड़की के प्रतिकों लोयल था आज उसने ऐसा बोला मजबूर रोहित करे तो करे क्या उसने फैसला किया क्यों आर्ती के फादर को इस बारे में जयनकारी देगा वो जाता है आर्ती के फादर को इस बारे में बताता है आर्ती के फादर बीच में कुछ समझा होता कॉंप्रमाइज कराने की कोशिश करते हैं लेकिन देरे देरे अब आरती भी रोहित से पीछा चुड़ाने लगी अब इसी बात को लेकि आरती और रोहित के बीच तक्रार होने लगी अब जब तक्रार होई तो एक दिन काफी लड़ाई जगड़ा भी हुआ हाता पाई भी हुई आलम ये हुआ कि एक दिन डोहित ने आरती को धमकी दे दी और धमकी दी और कहा कि अगर तुम उस लड़के से बादचीत करोगी तो तुम्हारा पहडाम जोगा वो अच्छा नहीं होगा उसके बाद आरती ने बाद घरवालों को बताई गरवाले जाते हैं पुलिस टेशन और कम्प्लेंड दर्ज करवा देते हैं और कहते हैं कि एक लड़का मुझे परिशान कर रहा हूँ अब घरवालों ने जो कम्प्लेंड दर्ज करवाई तो काईदे से पुलिस वालों को यहाँ पे कोई शक्त कारवाई करनी चाही थी जो कि मामला वन साइड़िड लपका था पुलिस वाले रोहित को बुलाते हैं और बुलाने के बाद समझा भुजा के छोड़ देते हैं अब यहीं से रोहित के मन में गुस्सा आता है रोहित सोचता है कि जिस लड़की के लिए बने इतना किया जो मुझे देल की हवाखवाने की पीछे पागल अब तो मुझे कुछ करना होगा उसके बाद रोहित एक प्लान बनाता है कि अब जिस से आरती ने मेरे साथ ऐसा किया उसको मुझे सबक सिखाना है तो सबक कैसे सिखाना है तो फिर बकाइदा रोहित अठारा तारीक को यानि भी जो अठारा तारीक गुझरा इसी अठारा तारीक को आरती का पीछा करता है उसके बाद आरती को रोकता है रोकने के बाद आरती के उपर हमला करता है और अन्थ में आरती का कतल कर देता है कतल करने के वागत पुली स्वाल है जब उसे गिरबतार करते है तब ये तमाम कहानियों सुनाता है कि कैसे सुरुवा आतम मुद्श का एक तरफ प्यार था और कैसे आरती ने उसे दोखा दिया अब इस कहानी को गर आप ध्यान से समझें तो इस कहानी के दो पहलू है पहला पहलू रोहित का है उसके हिसाब से वो 6 साल तक लगातार आरती को लेके सीरियस था 6 साल तक लगातार उसने तमामों चीजें की जो एक boyfriend जो एक husband या फिर जो एक life partner अगर सीरियस relationship पे हो तब ही करता है जैसे अपनी पूरी salary family को दे देना 6 सालों तक किसी ओ लड़की की तरफ ना देखना और अंत में उससे क्या मिला वो था धोका दूसरा पहलो इस कहानी का है आरती के family members का उन्होंने कहा कि हाला कि दोनों relationship में थे लेकिन हमारी जो लड़की थी उसके साथ अब खुश नहीं थी इस बारे में जब प्रोहित यादों ने बकाइद धमकी दी घरवालों पे हमला किया घर पे आके ड्रामा किया टॉर्चर किया हड़कम मचाया तो हमने पुलिस को पूरे मामले की गंभीरता बताये थी कि किसी साथ से हमें एक लड़का परिशान कर रहा अगर पुलिस वाले उस टाइम कुछ सक्त कारवाई करते हैं और इस लड़के को ढरा देते हैं तो साथ ये लड़का इस तरह से तमाम काम न करता अब इस कहानी में एक और फैक्टर है अगर आप ध्यान से देखें तो कुछ टाइम पहले ही शाहिल ने भी ऐसा किया था होती है एक सिर फिरा बढ़े बाजार में एक लड़की को मारता है एक लड़की को टॉर्चर करता है परिशान करता है लेकिनकोई भी कोई दिल्चस्पः नहीं दिखाता कोई भी बढ़ के मदध के लिए आगे आथा तो सायद पूर्शार्थ कहीं ने कहीं अब खतम हो चुका है खैर एक लड़की जो मर गई एक लड़का जो मार की जिल में है और लोग वीडियो बना रहे हैं तो फिलाल यह थी पूरी कहानी उम्मिद है कहानी से आपने कुछ सीखा होगा तो वीडियो को लाइक करके च जाएं बंदे मात रहों